आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरीके से एक 16 साल का लड़का फ्रॉम ऋषिकेश आज की डेट में एक्सपोर्ट कर पा रहा है। आज मैं बताऊंगा किस तरीके से एक 60 इयर्स का सीनियर सिटीज़न फ्रॉम एक छोटे से गांव में, एक बिहार में एक छोटे से गांव से एक्सपोर्ट कर रहा है आज की डेट में। वो कौन सा तरीका है जो बहुत ज़्यादा अंडररेटेड है, जिस बारे में कोई बात नहीं करता एक्सपोर्ट के मामले में। मेरे से लोग अक्सर ये पूछते हैं कि सर मैं अपना किस तरीके से अपना आइटम एक्सपोर्ट करूँ, मेरे को बायर की लिस्ट कहाँ से मिलेगी, मुझे कैसे मिलेगा, मुझे कैसे डाटा मिलेगा बायर्स का। सिंपली ट्रेडिशनल है ये सारी चीज़ें, लोग यही प्रैक्टिस कर रहे हैं कि मुझे बायर का डिटेल दे दो। कई सारे आज की डेट में फर्म्स हैं, मतलब बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन है, बहुत सारी कंपनीज़ हैं। मैं खुद कुछ लोगों को जानता हूँ जो बायर का डाटा भेजते हैं, जिसमें कि आपको लोगों को पता होता है कि ये आइटम है, ये एच एस कोड है, इस कंट्री में इस पर्टिकुलर बायर को इतनी क्वांटिटी में ये आइटम एक्सपोर्ट हो रहा है, इस रेट में क्या फ़ायदा है। कुछ नहीं होता इन चीज़ों से। बिल्कुल मेरे एक्सपीरियंस में मुझे फ्रैंकली ऐसा लगता है ये जो सारी चीज़ें लोग यूज़ करते हैं बिल्कुल आज की डेट में यूज़लेस कई हद तक हो चुका है, आगे जाके कम्प्लीटली यूज़लेस होने वाला है। बिल्कुल ट्रेडिशनल वे है, कुछ नहीं होता, बहुत कम बायर क्रैक होते हैं, कितने ही मेल्स उनको जाते होंगे रेगुलर बेसिस पे और कितनों का ही वो रिप्लाई करता होगा। लोग कहते हैं कि कंसिस्टेंटली करते रहो, परसिस्टेंट रहो, अपने में अप्रोच करो। पता नहीं कितने एक्सपोर्ट के गुरुज हैं आज की डेट में इंटरनेट पे जो ये सिखाते हैं कि किस तरीके से एक्सपोर्ट करना है, किस तरीके से बायर ढूंढना है। बट मैंने किसी को भी आज तक ये बताते हुए नहीं सुना जिस बारे में मैं आप लोगों को आज बताने वाला हूँ, जो कि बहुत ही कॉमन और बहुत ही ईजी और बहुत ही एक बच्चा आज की डेट में 16 साल का बच्चा इस इस चीज़ को यूज़ करते हुए एक्सपोर्ट कर रहा है, तो आप लोग क्या कर रहे हो। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कौन सा वो तरीका है जिस तरीके से आप अपना एक्सपोर्ट ना घर पे बैठे बैठे बिना कोई प्रोडक्ट, बिना कोई मैन्युफैक्चरिंग के एक्सपोर्ट कर सकते हो। आप लोगों को एक इनिशियल पुश मिल सकता है कि किस तरीके से आप लोगों को चीज़ों को मार्केट करना है, किस तरीके से आप लोगों को चीज़ों को बेचना है, कौन आपका बायर है, कौन सा आपका रीजन है। ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को आज छोटी सी वीडियो में बताने की कोशिश करूँगा। आगे एक पूरी की पूरी सीरीज़ लेकर आऊँगा इसके ऊपर कि किस तरीके से ये सारी चीज़ें सेटअप होती है, किस तरीके से मेरा क्या रोल होता है, मेरा क्या एक्सपीरियंस है। तो जिस चीज़ के बारे में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ आज वो है Amazon global selling. Amazon global selling एक ऐसा प्लेटफॉर्म है आज की डेट में जो मुझे लगता है कि बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है, बहुत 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 ज़्यादा पावरफुल है। इसको यूज़ करते हुए मैंने खुद मैंने खुद एक्चुअली क्या है कि जब भी आप एक्सपोर्ट करते हैं India से, तो आज की डेट में एक्सपोर्ट या इंपोर्ट के केस में भी कोई भी ई कॉमर्स एक्सपोर्ट या इंपोर्ट होता है तो आपको एडी कोड रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है। और हम हम खुद यहाँ पे दिल्ली में सी एच ए हैं, यानी कस्टम हाउस एजेंट है, और हमारे एक मेरी खुद की एक पर्सनल सर्विस है, क्योंकि कंपनी भी हमारी खुद की है, तो मेरी एक पर्सनल खुद की सर्विस है कि मैं एडी कोड रजिस्ट्रेशन कराता हूँ। और 90% जो आज तक मैंने जिन लोगों का भी एडी कोड रजिस्ट्रेशन कराया है ना दिल्ली आई जी एयरपोर्ट में, उसमें से 90% लोग ऐसे हैं जो अमेज़न पे सेल करते हैं। अमेज़न या किसी और प्लेटफॉर्म पर 90% अमेज़न है, कुछ ईबे है, कुछ दूसरे ग्लोबल ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स हैं उसमें, बट नहीं, आज मैं सिर्फ अमेज़न की बात करूँगा क्योंकि अमेज़न बहुत ज़्यादा पावरफुल है। अमेज़न पे वो लोग सेल करते हैं और मेरे को वो अप्रोच करते हैं मेरी वीडियो को देख के, जो ये वाली वीडियो है और ये वाली वीडियो है मैंने एडी कोड के ऊपर बना रखा है, वो वीडियो आप चाहे तो देख सकते हैं कि एडी कोड का क्या रोल है एक्सपोर्ट में, वो सारी चीज़ आपको पता लग जाएंगी।
तो उस वीडियो को देखते हुए लोग मेरे को कॉल करते हैं, बोलते हैं कि मेरे को एडी कोड रजिस्ट्रेशन कराना है, मेरा मुझे एक्सपोर्ट करना है। तो मैं उन लोगों से जनरली मेरा यही क्वेश्चन होता है कि आप लोग क्या आइटम एक्सपोर्ट करने वाले हैं, तो बोलते हैं हैंडीक्राफ्ट है या आ, आ, कुछ लेदर का आइटम है या कुछ शूज़ है, जनरली जो हम लोग ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर सेल करते हैं। तो मैं उनसे पूछता हूँ कि आप लोग कैसे किस किस अमेज़ॉन से, अमेज़ॉन तो 90% का होता है कि हाँ हम अमेज़ॉन पे सेल करते हैं, अमेज़ॉन के वेयर हाउस में हमको यूएस भेजना है या दुबई भेजना है या यूरोप में उनके जो फुलफिलमेंट सेंटर है वहाँ भेजना है। तो वो सर्विस भी हम बाद में प्रोवाइड करते हैं, उसके बारे में मैं नहीं बताऊँगा क्योंकि आप फिर बोलेंगे कि मैं अपनी सर्विसेज को प्रमोट करता रहता हूँ। तो पहले सिर्फ एडी कोड को लेके चलते हैं और अमेज़ॉन को लेके चलते हैं। तो मैं उनका एडी कोड रजिस्टर कराता हूँ और मेरे साथ तो कई लोग, कई सारे ऐसे हैं जिन्होंने उन्होंने अपनी मम्मी से और अपने पापा से बात कराया था। एक शुभम नाम का लड़का है ऋषिकेश में, उसका एग्जांपल दूंगा मैं आप लोगों को। ऋषिकेश में एक शुभम नाम का लड़का है, उसने मुझे फ़ोन किया और बोलता है कि भैया मेरे को ना अपना एडी कोड रजिस्ट्रेशन कराना है। मैं कह रहा एडी कोड रजिस्ट्रेशन मेरे बच्चे से ही पता लग गया कि वो बहुत छोटा है। मैंने बोला भाई आपकी एज क्या है? कह रहा भाई सोलह साल का हूँ मैं, स्कूल में पढ़ता हूँ। मैं कह रहा हूँ अच्छा। तो कह रहे कि मैंने उनसे पूछा जनरल क्वेश्चन कि क्या एक्सपोर्ट कर रहे हैं आपको? कह रहे कि यहाँ पे हैंडीक्राफ्ट का हमारे यहाँ पे थोड़ा काम है तो मैं लोकल मार्केट से परचेज करके एक्सपोर्ट करता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, कहाँ पे एक्सपोर्ट करते हो? यूएस भेजना है। कैसे मिले आपको बायर? amazon global selling पे सेल करता हूँ। मैं कह रहा हूँ अच्छा जी अच्छा, नहीं amazon global selling पे। फिर उसके बाद उनसे बात हुई, उसकी मम्मी ने एक्चुअली मेरे से सारी कोऑर्डिनेशन करी, आ, सारे डॉक्यूमेंटेशन वगैरह, सारे डॉक्यूमेंटेशन वगैरह जो भी था उनकी मम्मी से बात करी मैंने, सब कुछ मैंने करा के दिया उनको प्रॉपर सेटअप करके। आज के डेट में बढ़िया उनका एक्सपोर्ट चल रहा है, मेरी बीच में भी बात हुई थी तो अच्छा काम चल रहा है उनका। एक सोलह साल का लड़का घर पे बैठे हुए एक्सपोर्ट कर रहा है और आप लोग जाके मार्केट में ये ढूंढ रहे हो कि कहाँ से मेरे को बाहर की डिटेल मिलेगी। <laughs> कहाँ हो यार आप लोग। अमेज़ॉन आज की डेट में चीज़ों को इतना ईजी बना चुका है ना, और ई कॉमर्स को मुझे पता है ई कॉमर्स का स्कोप आगे जाके इतना ज़्यादा है, ये गवर्नमेंट को भी समझ में आ गया है। रिसेंटली इसी महीने से एक नया सर्कुलर आया है जिसमें कि ई कॉमर्स एक्सपोर्ट और इंपोर्ट की जो वैल्यू है वो एक लाख से पाँच लाख रुपए तक की बढ़ा दी गई है। यानी पाँच लाख रुपए तक की वैल्यू का आइटम आप ई कॉमर्स के अंडर एक्सपोर्ट या इंपोर्ट कर सकते हैं। आप ई कॉमर्स और कमर्शियल में क्या बेसिक डिफरेंस होता है? ई कॉमर्स में जो होता है वो चीज़ें बहुत जल्दी जल्दी होती है और कमर्शियल शिपमेंट में क्या होता है, चीज़ों को थोड़ा सा टाइम लगता है, स्क्रूटनी होने में है, एग्जामिनेशन होने में, ये सारी चीज़ों में थोड़ा टाइम लगता है। ई कॉमर्स में एक साथ बहुत सारी चीज़ें एस्केलेट होती हैं, FedEx, D H L, U P S, T N T, बहुत सारे कैरियर्स हैं आज की डेट में, लीडिंग कैरियर्स जो ई कॉमर्स को ज़्यादा प्रमोट करते हैं। उनका मैं खुद काम करता हूँ, मैं नाम नहीं बताऊँगा, उनका खुद का मैं एडी कोड रजिस्ट्रेशन का काम करता हूँ। एयरपोर्ट पे, दिल्ली आई जी एयरपोर्ट पे हम लोग काम करते हैं और भी दिल्ली के सारे मेन हमारा कस्टम क्लियरेंस का काम है, बाकी साथ साथ हम लोग ई कॉमर्स का काम भी धीरे धीरे स्टार्ट कर रहे हैं। तो अमेज़ॉन एक आज की डेट में वैसा प्लेटफॉर्म है जिसको अगर आप चाहते हैं कि आपको टेस्ट लेना है कि किस तरीके से ई कॉमर्स कर, एक्सपोर्ट करना है, मैं तो कहता हूँ एक्सपोर्ट छोड़ो, आप पहले बेचना सीखो कि किस तरीके से बेचना है। आज आज वो टाइम है, अगर आज के डेट में आप लोग ऑनलाइन नहीं है ना, ऑनलाइन कुछ नहीं अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, चाहे आप जूता बेच रहे हो, चप्पल बेच रहे हो, कुछ भी बेच रहे हो, अगर आप लोग ऑनलाइन नहीं हो तो कुछ नहीं हो सकता। आप लोग आज नहीं, एक नहीं, दो साल नहीं, पाँच साल बाद आपको आना ही पड़ेगा ऑनलाइन। तो पाँच साल की यार अब आओ, सीधा आओ अमेज़ॉन पे अपना प्रोडक्ट लिस्ट करो, सिर्फ थर्टी नाइन डॉलर्स लगते हैं अगर आप ग्लोबल अकाउंट खोलते हैं। चार मार्केट का, चार मेजर ट्रेड मार्केट्स का आपको एक्सेस मिलता है, नॉर्थ अमेरिका, यूरोप, जापान और ऑस्ट्रेलिया।
नॉर्थ अमेरिका में बहुत सारी कंट्रीज़ आती हैं, मैक्सिको, अमेरिका और कनाडा भी आ जाता है, यूरोप में जर्मनी और दो चार ऐसे। तो ये एक कंट्री नहीं है, ये चार रीजन है, रीजन के अंदर बहुत सारी कंट्रीज़ उन्होंने कवर कर रखी है। अब आप लोग जब अपने प्रोडक्ट को अमेज़ॉन पे लेके आएंगे तो सबसे पहले तो आपको ये पता लगेगा कि अमेज़ॉन पे चीज़ें काम कैसे करती हैं, बेचना कैसे है, सर्विस, कस्टमर सर्विस किसको कहते हैं, कस्टमर रिव्यूज़ कितनी इंपॉर्टेंट है। मैं अपनी देसी लैंग्वेज में बताऊँ आपको तो ये आपको पता ही लगेगा, आपके मुंह में खून लगेगा ही नहीं तो आप कहाँ एक्सपोर्ट करोगे यार। तो पहले अपने मुंह में खून लगाओ और पता करो कि टेस्ट कैसा है इस चीज़ का, कैसे बेचते हैं चीज़ों को, कैसे मार्केट करते हैं, कैसे ऑनलाइन आज की डेट में चीज़ें काम करती हैं। तो पहले यार ऑनलाइन आओ, मैं नहीं कहता कि अमेज़ॉन पे आओ, किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आओ, चीज़ों को बेचो, देखो किस तरीके से चीज़ें काम करती हैं। अमेज़ॉन का Global Selling प्लेटफॉर्म बहुत तगड़ा है, बहुत लोग इसके थ्रू आज की डेट में एक्सपोर्ट कर रहे हैं। बहुत सारे लोगों ने अपने कई तो कई ब्रांड्स, कितने ब्रांड्स का नाम लूँ, अहेली वाओ हो गया, अहेली हो गया, जल स्टोर करके जो लेदर का प्रोडक्ट बेचता है, वाओ के प्रोडक्ट्स मैं खुद ही यूज़ करता हूँ हर महीने, मेरे बहुत बहुत ऑसम प्रोडक्ट्स हैं वाओ के। इन सब के इनिशियली इन्होंने सिर्फ ऑनलाइन स्टार्ट किया था। आज की डेट में लोग यार फिजिकल दुकान खोलते ही नहीं है, मैन्युफैक्चरिंग करते ही नहीं है, थर्ड पार्टी से उठाते हैं, पहले टेस्ट एंड ट्राई करते हैं, फिर उनके अगर प्रोडक्ट चलते हैं तब वो फिजिकल अपना सारा चीज़ें सेटअप करते हैं। तो अमेज़ॉन पे आओ, लोकल बेचो या Global Selling अकाउंट डायरेक्ट खोलो अगर आपका लोकल कोई दुकान है। अमेज़ॉन कितने ही लोगों का मैं एक्सपोर्ट करता हूँ आज की डेट में, आगरा से जूते भेजते हैं वो लोग, मुरादाबाद से हैंडीक्राफ्ट का काम है उन लोगों का, ऋषिकेश से हैंडीक्राफ्ट का काम है। तो इंडियन प्रोडक्ट्स की डिमांड यूएस यूरोप मार्केट में बहुत ज़्यादा है। इन जो ट्रेडिशनल वेज है ना कि मेरे को बायर की लिस्ट दो, मेरे को ये भेजूंगा, और पता नहीं कितने ही गुरुज हैं आज की डेट में, नाइन्टी नाइन रुपीज़ में अपना एक्सपोर्ट शुरू करो, घर बैठे बिना कुछ के अपना एक्सपोर्ट शुरू करो। मैं एड्स देखता रहता हूँ तो मेरे को बड़ा हैरानी होता है। तो मेरे को नहीं लगता कि ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा आज की डेट में वायबल है कि आप वो ट्रेडिशनल वेज में जाओ, बायर का डिटेल इकट्ठा करो, मेल भेजो, फॉलो अप करो, फॉलो अप करो, फॉलो अप करो, वो आपको रिप्लाई करेगा नहीं, रिप्लाई करेगा नहीं, आप फिर अपना सारा टाइम वेस्ट करोगे। अमेज़ॉन पे आओ, अपना प्रोडक्ट लिस्ट करो, एटलीस्ट global नहीं तो लोकल मार्केट में बेच के आपको कुछ तो पैसा मिलेगा, आपको एक टेस्ट मिलेगा कि इस तरी, किस तरीके से ये ऑनलाइन बाइंग एंड सेलिंग का जो सारा डायनामिक्स है किस तरीके से काम करता है। फिर अगर आप लोगों को आपने एक बार लोकल मार्केट कैप्चर कर लिया तो आप Global Selling अकाउंट में, Global Selling में अपना अकाउंट खोलो। सिर्फ thirty nine dollars per month लगते हैं यार, अराउंड दो सवा दो हज़ार रुपये मेरे ख्याल पर महीने के आपको देने पड़ेंगे, और उसमें आप लोगों का रजिस्टर हो जाएगा। अब उसके बाद दिवाली हो गया, आपका बाहर का ब्लैक फ्राइडे हो गया, साइबर मंडेज हो गया, सारी चीज़ों को कवर करो यार, सिर्फ दिवाली को क्यों कवर करोगे। तो ये एक छोटा सा टॉपिक था जो मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करना चाहता था, क्योंकि आप लोगों में से कई सारे लोग मेरे वीडियोस देख के ये पूछते हैं कि किस तरीके से एक्सपोर्ट करूँ, किस तरीके से चीज़ों को बेचूँ। तो एक्सपोर्ट के पीछे मत घुसो, पहले ये सीखो कि चीज़ों को बेचना किस तरीके से होता है। चीज़ों को बेचना सीख गए ना, फिर एक्सपोर्ट भी हो ही जाएगा, क्योंकि बाहर देश में, यूरोप में इंडियन, यूरोप में यूएस मार्केट में इंडियन प्रोडक्ट्स की बहुत ज़्यादा डिमांड है, क्योंकि इंडियन प्रोडक्ट्स में क्वालिटी होती है, चाइनीज़ प्रोडक्ट्स में वो क्वालिटी नहीं होती। इंडियन प्रोडक्ट्स में वो प्यार होता है जो चाइनीज़ प्रोडक्ट्स में कभी नहीं हो सकता।
तो अगर आप लोगों को एक्सपोर्ट करना है या किसी भी तरह की प्रोडक्ट्स को सेलिंग करनी है तो मैं तो कहता हूँ कि अमेज़न पे जाओ। मेरे को कोई अमेज़न ने ये कोई पेड वीडियो नहीं है, बट मुझे लगता है कि अमेज़न जो आज की डेट में है वो बहुत पावरफुल प्लेटफॉर्म है। इसके थ्रू कई सारे लोग बिलियंस ऑफ डॉलर्स का गुड्स एक्सपोर्ट कर रहे हैं। आने वाले टाइम में ये बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है। ई कॉमर्स एक्सपोर्ट और ई कॉमर्स सेलिंग जो है वो बहुत ज़्यादा India में ग्रो करने वाली है। तो इस चीज़ का फ़ायदा उठाओ। अगर आप लोग अब तक ऑनलाइन नहीं आए तो ऑनलाइन आओ। आगे भी मैं इसके ऊपर रिलेटेड वीडियोस ले लाइक लेके आता रहूँगा। अच्छे अच्छे एक्सपर्ट्स को जो अमेज़न में और ऑनलाइन ड्रॉप शिपिंग में या ऑनलाइन ई कॉमर्स बेचने में एक्सपर्ट हैं उनको इन चैनल पे लेके आऊँगा। पॉडकास्ट वीडियोस रिकॉर्ड करूँगा, उन वीडियोस को भी ज़रूर देखना। ये वीडियो अगर आप लोगों को अब तक अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करो। मुझे पता है कि ये वैल्यू मुझे सही लगता है ये वीडियो बनाने में, तो वीडियो को लाइक करो। चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब करो। और अगर आप लोगों को किसी भी तरह की सर्विसेज चाहिए रिगार्डिंग एडी कोड रजिस्ट्रेशन या ई कॉमर्स एक्सपोर्ट, तो आप आ, मेरी वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं, मेरे नंबर पे कॉल कर सकते हैं, मेरे नीचे दिए गए लिंक पे ईमेल कर सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो। आज नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरीके से सारी चीज़ें काम करती है, थोड़ा और इनडेप्थ जाने की कोशिश करेंगे। तो फ्यूचर में आप लोगों के साथ फिर मुलाकात होगी इस चैनल पर। तब तक के लिए थैंक यू सो मच, नमस्ते।